नमस्कार मित्रों, स्वतंत्र कला के फनकार में मैं प्रीति शुक्ला आप सभी का बहुत बहुत स्वागत करती हूँ। और अब मैं कला रूपी सागर की जिस नदी रूपी विशाल कला से आप सभी का परिचय कराने जा रही हूँ, उसे आप इन दो पंक्तियों के बाद स्वयं ही जान जाएंगे। कहते हैं, जहाँ न पहुँचे रवि वहाँ पहुँचे कवि। और आप जान ही गए होंगे कि मैं अब किसकी बात करने जा रही हूँ। मैं अब बात करूंगी कवियों की, कविताओं की। विश्व के पहले कवि कौन थे, क्या आप जानते हैं? आपको ये जानकर गौरव का अनुभव होगा कि विश्व के प्रथम कवि आदि कवि रामायण के रचयिता महर्षि वाल्मीकि हैं। और क्या आप जानते हैं कि हिंदी के प्रथम कवि कौन थे? हिंदी के प्रथम कवि सरहपा हैं, जिनका जन्म आठवीं शताब्दी में हुआ था। और आज मैं जिस कवि के बारे में आपको बताऊंगी वो है रविन्द्रनाथ टैगोर। रविन्द्रनाथ टैगोर के बचपन में उनका सरनेम कुशारी हुआ करता था, पर उनका परिवार उस समय Bharat के सबसे संपन्न परिवारों में से एक था, इसलिए परिवार को ठाकुर कहा जाता था। और अंग्रेज ठाकुर शब्द को ठीक से उच्चारित नहीं कर पाते थे, इसलिए उन्होंने टैगोर नाम रख दिया और फिर उनके खानदान को टैगोर नाम से ही जाना जाने लगा। रविन्द्रनाथ टैगोर अपने माता पिता की चौदहवीं संतान थे। जब वे चौदह बरस के थे तभी उनकी मां का बीमारी के कारण देहांत हो गया था, जिसके बाद उनकी देखभाल घर के नौकरों द्वारा की गई। रविन्द्रनाथ टैगोर के घर में सभी लोग काफी शिक्षित और गुणी थे। रविन्द्रनाथ के पिता उन्हें वकील बनाना चाहते थे, पर रविंद्र का मन वकालत में बिल्कुल भी नहीं लगता था, क्योंकि उनका मन तो साहित्य में लगता था। मात्र आठ वर्ष की आयु में ही उन्होंने अपनी पहली कविता लिख दी थी। तेरह साल की उम्र में उनकी पहली कविता प्रकाशित भी हो गई। आपको जानकर हैरानी होगी कि रविन्द्रनाथ टैगोर को दो दो देशों के राष्ट्रगान लिखने का सम्मान भी प्राप्त है। Bharat का राष्ट्रगान जनगण मन और बांग्लादेश का राष्ट्रगान आमार सोनार बांग्ला। उन्नीस सौ तिरालीस ईस्वी में रविन्द्रनाथ टैगोर पहले ऐसे भारतीय बने जिन्हें नोबेल पुरस्कार से सम्मानित किया गया और उनको ये पुरस्कार उनके महान साहित्य के लिए दिया गया। गांधी जी को महात्मा गांधी की उपाधि रविन्द्रनाथ टैगोर ने ही दी थी। वहीं गांधी जी ने टैगोर को गुरुदेव की उपाधि दी। टैगोर ने लगभग दो हज़ार दो सौ तीस गीतों की रचना की। रविंद्र संगीत बांग्ला संगीत का अभिन्न अंग है। टैगोर के संगीत को उनके साहित्य से अलग नहीं किया जा सकता। सात अगस्त उन्नीस सौ इकतालीस में अस्सी साल की आयु में उन्होंने अंतिम सांसें ली।
आदाब दोस्तों, स्वतंत्र कला के फनकार में आपका स्वागत है। आपने जिस तरह से मुझे अब तक अपना प्यार दिया, उसी से प्रोत्साहित होकर मैं आपके लिए एक और इसी कड़ी में प्रोग्राम लेके आया हूं, जिसमें आपकी मुलाकात मैं कुछ कवियों से करवाऊंगा। उम्मीद है आप उनकी रचनाओं से आनंदित होंगे। तो आज मैं आपकी मुलाकात करवाता हूं जो किसी परिचय के मोहताज नहीं है, फारूक सरल जी से। बहुत बहुत स्वागत है आपका स्वतंत्र कला के फनकार में फारूक जी।
स्वतंत्र प्रभात के सभी दर्शकों को मेरा नमस्कार। मैं फारूक सरल लखीमपुर खीरी से आज आपके चैनल पे भाई अब्दुल कवी के अनुरोध पर अपनी कुछ एक दो रचनाएं पढ़ना चाहता हूँ, सुनिएगा।
पर सबसे पहले मैं आपको जानना चाहूँगा कि आपने रचनाएं लिखना और सबसे पहले आपकी कौन सी जो रचना थी जिससे आपको लोग जानने लगे?
कविताओं का लिखना तो हमने कक्षा नौ से शुरू किया था। मैं जब S A D inter college में कक्षा नौ का विद्यार्थी था तो वहाँ एक मैगजीन निकलती थी वार्षिकी कुमारी, तो उसमें छात्रों की भी कविताएं छपती थी, अध्यापकों के भी लेख छपते थे, तो हमें भी शौक हुआ। तो जो गांव में छोटी छोटी घटनाएं होती थीं उन्हीं को कविता का विषय बना करके मैंने एक कविता लिखी थी और वो संयोग से छप गई, तो मेरा हौसला बढ़ गया, तब से मैंने लिखना शुरू कर दिया। फिर उसके बाद जब हॉस्टल में गया बी टी सी ट्रेनिंग में, वहाँ पे बहुत माहौल था, वहाँ पे हमने गज़लें लिखना शुरू किया। फिर जब लखीमपुर हमारी नियुक्ति हो गई यहाँ पे कवियों के साथ में, फिर तब से मैंने पढ़ने शुरू किए, तो वो मंची कविताएं लिखनी शुरू की। यही है।
अब मैं ज़्यादा समय न लेते हुए सिर्फ आपसे आपकी रचनाएं सुनना चाहूँगा, क्योंकि मेरे दर्शक इस बात का इंतज़ार कर रहे हैं कि वो आपकी रचनाओं का आनंद उठा सकें। छोड़ दिया
सबसे पहले हम कवियों और साहित्यकारों और शायरों की ज़िंदगी क्या होती है, इसके ऊपर दो मुक्तक पढ़ना चाहते हैं कि हैं शाहे दिल बनाकर हम फकीरी भेष मिलते हैं, हैं शाहे दिल बनाकर हम फकीरी भेष मिलते हैं, जुबानों पर हमेशा प्रेम के संदेश मिलते हैं, यहाँ संसार का हर सुख अदब से सर झुकाता है, यहाँ पर दर्द की दरगाह के दरवेश मिलते हैं, यहाँ पर दर्द की दरगाह के दरवेश मिलते हैं।
जी।
तो हाँ, फकीरों की ज़िंदगी कैसी होती है।
कि सुखों की इंतहा भी है, दुखों की हद नहीं कोई, फकीरों के लिए दुनिया में नेक और बद नहीं कोई, फकीरों के लिए दुनिया में नेक और बद नहीं कोई। जिले की प्रांत की देशों की तो सीमाएं हैं, लेकिन मोहब्बत करने वालों के लिए सरहद नहीं कोई। मैं और मेरी कविता, एक परिचय का गीत, अपनी कविता के परिचय का गीत पढ़ता हूँ कि रात पूर्णिमा की अंधियारे क्या जाने, प्यार मोहब्बत गम के मारे क्या जाने, प्यार मोहब्बत गम के मारे क्या जाने, महलों की शोभा चौबारे क्या जाने, भोले भाले गीत हमारे क्या जाने, भोले भाले गीत हमारे क्या जाने, महलों की शोभा चौबारे क्या जाने। पहला बंद कि क्या जाने वो स्वाद है कैसा बोटी में, क्या जाने वो स्वाद है कैसा बोटी में, उलझी हुई जिंदगी जिनकी रोटी में, उनसे मत पूछो मखमल की परिभाषा, उम्र कटी है जिनकी फटी लंगोटी में। ज्वार बाजरा मक्का जिनका मेवा है, वो किशमिश बादाम छुहारे क्या जाने, भोले भाले गीत हमारे क्या जाने, महलों की शोभा चौबारे क्या जाने। कि क्या जाने वो कैसे आता सावन है, रिमझिम रिमझिम कैसे गाता सावन है, विरही मन की प्यास जगाता सावन है, पानी में भी आग लगाता सावन है। कि तपन जेठ की लिखी हो जिनकी किस्मत में, सावन के मदमस्त नजारे क्या जाने, भोले भाले गीत हमारे क्या जाने, महलों की शोभा चौबारे क्या जाने। कि गांव से कि झुकी श्रम करते हैं, नहीं भाग्य पर रोते हैं, श्रम करते हैं नहीं भाग्य पर रोते हैं, झुकी कमर से अक्सर बोझा ढोते हैं, झुकी कमर से अक्सर बोझा ढोते हैं। गांव से आकर शहरों में फुटपाथों पर थकन बिछाकर भूख ओढ़ कर सोते हैं, थकन बिछाकर भूख ओढ़ कर सोते हैं। पुरवैया थपकी देकर दुलराती है, ये एसी कूलर बेचारे क्या जाने, भोले भाले गीत हमारे क्या जाने, महलों की शोभा चौबारे क्या जाने। और हम कवियों की ज़िंदगी क्या है कि होकर दुखी और के दुख में रोते हैं, होकर दुखी और के दुख में रोते हैं, जग को मुस्काने दे नयन भिगोते हैं, जग को मुस्काने दे नयन भिगोते हैं, घृणा द्वेष को काट प्यार जो बोते हैं, हम जैसे कुछ कवि दीवाने होते हैं, हम जैसे कुछ कवि दीवाने होते हैं। प्यार जी हमारे क्या जाने, महलों की शोभा चौबारे क्या जाने। एक ब्याज स्तुति का व्यंग है दहेज के ऊपर। विज्ञापन। योग्य पिता का सुयोग्य पुत्र जब विवाह के योग्य हो गया तो उसने सोचा कोई अच्छा सा संबंध मिल जाए, इसीलिए उसने समाचार पत्र में एक कॉलम निकलता है, वर चाहिए वधू चाहिए, तो वधू चाहिए के लिए विज्ञापन दिया पुत्र के विवाह के लिए। पुत्र की योग्यता क्या है, विशेषता क्या है और विवाह की शर्तें क्या हैं, सुनिएगा। पिता लिखवा रहा है पुत्र के लिए एक वधू की आवश्यकता है कि मेरा लड़का है लाखों में एक, साफ दिल का है नीयत का नेक, ऊंचे कुल का है सुंदर लुगाई चाहिए, बकरा बिकाऊ है कसाई चाहिए। योग्यता कि थर्ड डिवीजन इंटर से लेकर एम ए तक पास है, अफसर बाबू या चपरासी पद की उसे तलाश है, पुलिस रजिस्टर आठ में उसका सबसे ऊपर नाम है, गिरा कटी रहजनी डकैती कर लेता हर काम है, कर लेता है जिसको भी खत लिखे वो जिसको भी, होनार ऐसा जमाई चाहिए, बकरा बिकाऊ है कसाई चाहिए। विशेष योग्यता कि शुद्ध स्वदेशी खद्दर के वो पहने वस्त्र फकीरी है, दारू की भट्टी पर चलती उसकी दादागिरी है, भूतपूर्व कॉलेज का नेता पूरे शहर में धाक है, इसी से अपने खानदान की सबसे ऊंची नाक है, तो हो दामाद बनाना तो फौरन ही आ जाना, हाँ ऐसा जिसे बौड़म हर जाई चाहिए, बकरा बिकाऊ है कसाई चाहिए। विवाह की शर्त है कि हाथ थमा दूं बेटे का उसकी बेटी के हाथ में, बीस लाख की रकम नकद जो लाए अपने साथ में, फ्रिज टी वी लूं कार साथ में, नहीं जरा भी झूठ है, लेकिन इसमें चार माह तक पंद्रह प्रतिशत छूट है, लड़की मत दिखलाए और फोटो मत भिजवाए, बस मुझको तो नोटों से सगाई चाहिए, बकरा बिकाऊ है कसाई चाहिए। लड़की कैसी भी हो, ये अंधी गूंगी बहरी हो, इससे क्या लेना देना, यदि पंग हो पैरों से तो बैसाखी दे देना, वह भी है स्वीकार स्क्रू, ये दिमाग का ढीला है, इस पर कोई जोर नहीं है, यह तो प्रभु की लीला है। लूली हो लंगड़ी हो दुबली या तगड़ी हो, लेकिन रकम पाई पाई चाहिए, बकरा बिकाऊ है कसाई चाहिए। सबसे अंत में लिखा होता है पता, संपर्क करें कि शहर अनोखा बात पता कुछ मुश्किल नहीं लगा पाना, पूरा ब्यौरा मिल जाएगा सीधे कोतवाली आना, दस रुपया मुंशी को देना हम तक वो पहुंचा देगा, दो रुपया लेकर के जेलर फौरन तुम्हें मिला देगा। बस इतनी मजबूरी है लेकिन ज़रूरी है, पहले सगाई के रिहाई चाहिए, बकरा बिकाऊ है कसाई चाहिए। एक गीत महिला सशक्तिकरण पे है। पुरुष प्रधान समाज था तो पुरुषों की बड़ी दबंगई चली, महिलाओं का उत्पीड़न जब बढ़ा तो सरकार ने उनकी सुरक्षा के लिए समय समय पर कानून बनाए। महिला उत्पीड़न का कानून, घरेलू हिंसा का कानून, दहेज उत्पीड़न का, बहुत सारे कानून जब महिलाओं के पक्ष में आ गए तो पुरुषों की स्थिति बड़ी दयनीय हो गई। तो इस समय पुरुषों की क्या Uttar मिलते हैं जी सुनिएगा कि हमका बलाम जो सतई हो, हमका बलाम जो सतई हो, तो जेल माही तसला बजई हो, हमका बलाम जो सतई हो। तो जैसन कही करो तुम वैसन रंग ढंग बदलो सैया, मेरे साथ में ईलू ईलू गाओ छैया छैया, और चौका बर्तन करो सवेरे उठ के चाय बनाओ, और पहले साड़ी प्रेस करो फिर कभी सम्मेलन जाओ नहीं, मनी हो कहा तो भरी पई हो, जेल माही तसला बजई हो, हमका बलम जो सतई हो। कि दिल्ली मुंबई पूना पटना चेन्नई या गुवाहाटी, मोटी पतली काली गोरी लंबी हो या नाटी, और कैसी भी हो छमक छल्लो छैल छबीली बाकी, और किसी कलमुही से भी तुमने की जो ताका झांकी कहीं, राह में जो नहीं ना लड़ाई हो, तो जेल माही तसला बजई हो, हमका बलम जो सतई हो। इस समय सुरक्षा के जितने स्तंभ माने जाते हैं सब महिलाओं के पक्ष में हैं, तो सावधानी पुरुषों को ज़्यादा बरतनी चाहिए।
कि न्यायालय सरकार पुलिस अखबार मीडिया जाने, न्यायालय सरकार पुलिस अखबार मीडिया जाने, नारी अबला उत्पीड़ित असहाय दलित जग माने। और को मानी जो हमरे ऊपर तुम आरोप लगई हो, और मेहरी लतियावती है हो तुम कही का जाए बतई हो, कौनो ढूंढे गवाही ना पई हो, जेल माही तसला बजई हो, हमका बलम जो सतई हो। कि अब लो तोहरी बात सहन अब हमारी लाश सहो तुम, हम दिन का जो रात कही तो वही का रात कहो तुम, धौस दिखई हो तो भरी पई हो, थान में रपट लिखई हो, दाउर एक महिला उत्पीड़न माँ हम तोहे फसई हो, छह महीना जमानत ना पई हो, जेल माही तसला बजई हो, हमका बलम जो सतई हो।
तो ये थे फारूक सरल जी, जिन्होंने अपनी रचनाओं से, हम उम्मीद करते हैं आपको आनंदित किया होगा, आपको पसंद आया होगा और आपका प्यार हमेशा की तरह मुझे मिलता रहेगा। फारूक सरल जी अवधी भाषा और खड़ी बोली के गीत गज़ल जैसा आपने सुना, इसमें इनको निपुणता है और हमेशा से इसी तरह के गीत और गज़ल कहते रहे हैं। आपसे अब मुलाकात होगी अगले एपिसोड में। अगर कोई सलाह या सुझाव है तो कमेंट बॉक्स में ज़रूर दें। मेरे चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें और शेयर करें।